पिछले हर्याना के विधान सभा चुनाओं में कॉंग्रेस का अपने जिलासतर पर संगठन ना होने की वज़े से काफी नुक्सान हुआ था और अब आने वाले दिनों में हर्याना में पंचायती चुनाओं होने जा रही है और इस वक्त कॉंग्रेस पहले जैसी गलती ना दोहरा कर अब जिलासतर पर संगठनों को मजबूत करने जा रही है इसी कड़ी में आज अंबाला में कॉंग्रेस हाई कमान द्वारा नियुक्त प्रभारी अंबाला के कॉंग्रेस भवन पहुँचे और वहाँ जिलाबर के कॉंग्रेस सियो कौामन तृत किया जाए और किसको क्या पत दिया जाए के बारे में कार्यकरताओं से जानकारी जु जावनी में भेझा गया है, जहां मैं बाला जिले के कांग्रेसी चार्यकरताओं से उनके संगठन को कैसे मजबूत किया जाए और किन लोगों के हाथ में संगठन को सोपा जाए कि जानकारी लेगे और उस जानकारी को अपने आला कमान तक पहुंचाएंगे जिससे अंबाला में जल्दी संगठन का गठन किया जा सके महीं दूसरी और सह प्रभारी बिमला सिरोहा ने बताया कि आज हम प्रभारी बनकर अंबाला जुले में आए हैं और यहां हम जिले के कार्यकरताओं से उनके संगठन को मजबूत करने के बारे में जानकार भी लेगे और संगठन को किन हाथों में दिया जाए उन नामों पर भी विचार भी मर्श करेंगे और उन नामों को कांग्रेस हाई कमान तक पहुंचाए जाएंगे जिसे जल्दी हर्याना में संगठन का गठन हो सके को पैनल बनके जाएगा और जल्दी से जल्दी कॉंग्रेस को कि अमबाल आने का कारेकरम आज कॉंग्रेस जो संगठन है पुनर गठन के लिए के लिए के लिए नीचे के इस्तर ब्लोक इस्तर तक हम संगठन कैसा बनाए जिससे सब लोग अच्छे प्रतिरिदी कॉंग्रेस पर चुन सके अच्छे लोगों को प्रतिरिदी मिल सके कहार प्रतिश्ट्रिद आदमी समानित आदमी युवा मैलाय सब को प्रतिरिदी मिलेगा अब लोकल बंदों से कॉंग्रेस से रिलेटिव किसी भी तरह का प्रोग्राम होता है, किसी भी नेता की पूने थी जन्दी थी, कुछ भी होते हैं, तो यहां प्रोग्राम होते हैं और यह खुलता है सकंति पष्क्राम होते हैं, किसानों के अंदलन के साथ लड़ रहा है, कंग्रेस के का Tapus पहते है के वीधान सबाबे बेजा था पार्टी कमजोर है अच्छे खासे उसमें विधानशभा में भी लेके आई है और कॉंग्रेस पार्टी हमेशा ही पूरे डटके चाहे विपक्स की बात हो चाहे वो केंदर की बात हो चाहे आपने हरियाना स्टेट की बात हो लड़ाई-लड़ी है आज भी सड़कों पे, कॉंग्रेस का हर कारिया करता है, सड़कों पे तरह हुआ है, काम कर रहा है, और संग्ठन में जो कमजोरी की बात आई कि संग्ठन नहीं था पिछला है हमारा पिछले 6-7-7, नैचुरली फरक पड़ता है हम तो उनका स्वागत करते हैं, राजस्तान से शंकर जी आये हैं, और संग्ठन बनाने की तरफ ये प्रयास है, हम तो सबको बदाई देते हैं, और आप देख रहे हैं कितना कॉंग्रेस के कारे करता हूं के अंदर जोश है, कि संग्ठन बनेगा, पार्टी मजबूत ही है, और मजबूत होगी इस तरह से, ये जिम्मेदारी देने की बात होती है, कारे करता ना पहले पीछे हटा ना आगे हटा है, ना आगे हटेगा, और आप देखें अगर पिछली विदान सभा से इस विदान सभा में हमारी जो स्ट्रेंद है वो अल्मोस्ट दबल हुई है, तो हम ये नहीं कह सकते हैं, लेकिन ये है कि जब एक जिम्मेदारी किसी को मिल जाती है, उससे और बहतर जो है, वो कारे होता है, इसमें को दो राये नहीं और कोई हिडन चार्जेस भी नहीं, तो आज ही बिना देर किये, अपने सपनों का घर बुख करेंगा